अब हम क्या करेंगे, इस home page पर काम करेंगे, यानि एक container हम यहां पर बना लेंगे, उसके अंदर एक typewriter का effect भी हम add करने बाले, पहले हम क्या करेंगे, basic skeleton इसका बना लेंगे, इसके बाद में typewriter पर काम करेंगे, चलते वापस visual studio code में, और यह रहा हमारा home page, इसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस h1 को remote कर देंगे, और इस div के बदले, fragment का syntactical sugar form, और यहां पर मैं class बना देता हूँ, container fluid के नाम से, तो container dash fluid, bootstrap की class है, और इसके अंदर हम क्या करेंगे, एक और class create करेंगे, container के नाम से, पहले container fluid है, उसके अंदर एक container class है, और इसके अंदर एक h1 में यहां पर add कर देता हूँ, h1, i, im, अब इतना लिख के छोड़ देते हैं, और यहां पर custom classes भी दे देते हैं, जैसे कि यह home page है, so home container कर देते हैं इसको, इसको थोड़ा से change कर देंगे, शलते हैं वापास, इसके बाद में home CSS को open करेंगे, और यहां पर इसको target करना है, इसको target करेंगे, सबसे पहले container को target कर लेंगे, so इस class को copy कर लेते हैं, copy करने के बाद यहां पर इसको target करेंगे, home container, और इसकी height set कर देंगे, जैसे कि height आप कर देते हैं, temporary, तो यहां पर मैं black add कर देता हूँ, save कर लेते हैं, एक बार चलते हैं वापस browser पर, तो देखें, यह कुछ इस तरीके से आ रहा है, और container fluid काम नहीं कर रहा है, एक बार side में करके देखते हैं, मैं container fluid की properties में से remove करके एक बार देख लेता हूँ, यह जो fluid हमने add क क्या हूँ है, मैं भी इसकी वज़े से हो रहा हूँगा, cut, save कर लेते हैं, इसको चलते हैं, वापस refresh, नहीं, इसकी वज़े से तो नहीं हो रहा है, इसको वापस से add कर देते हैं, Ctrl-Z, और menu के अंदर हमने add किया था न इसको, check कर लेते हैं, menu के अंदर नहीं, layout में किया था, इसके अंदर container इसको रिमूफ करके एक बार चेक कर लेंगे, save, चलते हैं वापस, अच्छा, save किया तो यहां पर इसका size कम हो गया, तो हम एक काम कर सकते हैं, जो हमारा sidebar menu है, इसकी position हम क्या कर देंगे, fix कर देंगे, और यहां पर मैं container वापस add कर देता हूँ, container के अंदर इसक और अभी spacing का issue आ रहा है, और हमारा content side में हो गया, देख सकते हैं, so content को fix कर सकते हैं, कोई दिखकत नहीं है, home css में से, मैं क्या करता हूँ, यहां से इसका color remove कर देता हूँ, यहां से color remove कर देंगे, और sidebar section के अंदर इसका color हम add कर देंगे, paste, save कर लेते हैं, इसको इक बार द 100 pixels enough रहेंगा, I think, save करके एक बड़ चेक कर लेते हैं, जलते हैं वापस, तो दीखे, 100 pixels enough है, और नए, थोड़ा सा effect आ रहा है, so हम यह sidebar का थोड़ा सा size भी कम करके check कर सकते हैं, sidebar का size हमने कितना दिया था, एक बड़ चेक कर लेते हैं, layout, sidebar का size है, हमारे पास 230 है, toggle पे 230 है इसको 200 कर देंगे हम, ठीक है, अब ठीक ठाक लग रहा है, menus भी, और यहां पे हम क्या करेंगे, इसको और थोड़ा सा पुछ करा देंगे, side में, so हम के अंदर हम क्या करेंगे, इसको 120 pixels कर के देख लेते हैं, 120, save, अभी भी काफी चिपक कर आ रहा है, इसको 150 कर जाता हो, 150 pixels, या, अब ठीक है, और इस text को भी हम क्या करेंगे, बीच में थोड़ा सा align कर देंगे, so margin देख लेंगे, हमने इसको directly h1 के अंदर लिखा था, यानि इसके लिए class है, home content, इसको हम target कर लेंगे, so इसके नीचे, dot, home content, और इसके अंदर हमारे पार से h1, इसको target करेंगे, और यह जादा हो रहाँगा, तो इसको हम 80 pixel भी करके देख सकते हैं, क्योंकि इसमें हमारे पास एक और text अभी add करना है, 80 pixel सही रहेंगा, देखे, कुछ इस तरीके से रहेंगा, I am, उसके बाद में यहाँ पर हम क्या करेंगे, typewriter effect जो है add करने वाले है, so इसके लिए आप पैकेज क इस्तेमाल कर सकते हैं, पहले शुरू आप क्या करें, npm.js पर जाएए, और यहाँ पर आप सर्च करिए, typewriter, और बहुत से option आपको मिल जाएंगे, इसमें दीकिए second वाले typewriter effect, इस पर click करिए, और कुछ इस तरीके से आप जाए, typewriter effect अपने react की application में add कर सकते हैं, सबसे पहल करिए, यह installation command है, इसको copy करना है, चलते हैं वापस visual studio code में, और integrated terminal इस्तेमाल कर लेता हो, background में मेरे पास application रहना है, देख सकते हैं, command prompt के अंदर मैंने इसको run के आपा है, और integrated terminal की मदद से मैं क्या करूँगा, यहाँ पे, सबसे पहले client directory के अंदर switch हो जाओंगा, cdclient, और य सकते हैं, काफी fast यह download हो चुका है, इसको आप cross check भी कर सकते हैं, package.json की file में, सारी के सारी dependencies आपको मिल जाती है, so make sure यह जो आपके पास dependency का object है, आप check out कर सकते हैं, क्या क्या चीज़े आपके application में install है, जिसके कि अभी हमने typewriter effect को add किया है, तो यहाँ पर उसकी dependency add हो गई, अब इसको कैसे use करना है, तो नीचे हम scroll करेंगे, इसको official documentation देख सकते हैं, आप चाहे तो इसका instance भी बना सकते हैं, new typewriter, या पर directly हम क्या करेंगे, custom tag की तरा इसको use कर लेंगे, नीचे scroll करें, आपको काफी इसके suggestion मिल जाएंगे, देखें, यहाँ पर, कुछ इस तरीके से भ करेंगे, अब इसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं, कैसे use करेंगे, वापस आएंगे documentation में, और यह typewriter का जो भी tag है, इसको copy कर लेंगे, copy करने के बाद, यहाँ पर, एक h2 ले लेता हूँ है, h2, और इसके अंदर इसको paste कर देंगे, save, तो अभी फिलाल हमको hello world, यहाँ पर show होना चाहिए, चलते हो वापस application में, यह रही हमारी application, तो दीखें, यहाँ पर hello show कर रहा है, और world भी यहाँ पर बराबर से show कर रहा है, तो इसमें हम क्या करेंगे, string जो है, change कर देंगे, जैसे कि hello के बदले हम क्या करेंगे, यहाँ पर react.js, यहाँ पर directly full stack कर देते हैं, full stack developer, उसक इसका color भी आप change कर सकते है, auto start का मतलब क्या है, कि initial time पर typewriter effect हमको provide करेंगा, आप चाहिए, तो इसको conditionally भी कर सकते है, auto start में आप अपनी custom value या पर interval function का भी use कर सकते है, और loop का मतलब क्या है, कि continuous looping होते रहेंगा, मतलब, देखिए, आपको बता देता होगा, यह जैसे आरहा developer, जो भी आपको add करना है तो आप add कर सकते है, और सबके बाद में, exclamation mark add कर देता हूँ, क्योंकि हम complete developer नहीं है, still हमको बहुत सी चीज़े learn करना है, इसलिए मैं यहाँ पर exclamation mark add कर देता हूँ, और इसका color भी आप change कर सकते है, directly हम इसको target कर देंगे, और यहाँ पर देखिए और इसमें color कर देंगे, yellow, save कर लेते हैं इसको, या फिर मैं hex color use कर लेता हूँ, t0, b50, f, save कर लेते हैं इसको, चलते हैं वापस application में, तो देखिए, कुछ इस तरीके से भी यह show करेंगा, hi, I am react native developer, जो भी आप जितनी भी shrink add करेंगे, तो वो perfectly यहाँ पर add होता रहेंगा, औ इसमें typewriter effect भी add कर दिया, और यहाँ पर हमारे पास scroll effect भी आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, इसको fix कर लेंगे पहले शुरू, I think, यहाँ पर हमने क्या किया है, margin left 150 pixel किया, इसलिए scroll effect देखने मिल रहा है, इसको comment out कर देते हैं, save, और एक बार देख लेंगे, चलते हैं वापस, तो देखें, अब यह शो नहीं कर रहा है, scroll effect, मगर हमारा content पूरी तरह से visible नहीं हो रहा है, तो हम क्या करेंगे, यह margin left है, इसको यहाँ से cut करके, मैं h1, और comment भी uncomment कर देंगे, फ़ले शुरू सको, और यह दोनों में मैं add कर देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर h1 और h2 के अं वापस application में, तो देखें, अब बराबर से show कर रहा है, और कोई भी हमारे पास scroll effect यहाँ पर देखने नहीं मिल रहा है, अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर buttons भी add कर देंगे, और इसके बीच में थोड़ा सा gap जादा हो रहा है, h2 के बीच में, so I think padding इसको कर देंगे 5 pixel ठीक रह करें, एक new div बना दे, इस h2 के बाद में, और इसका नाम में रखता हूँ, button group या फिर home button कर देते हैं, home dash buttons, एक div बनाया, उसके अंदर एक button ले लेंगे, normal button ले लेता है, button, और इसका नाम हम रखेंगे, hire me, और इसके अंदर class भी add कर देंगे, stop लिखेंगे, यहाँ पर class name, bootst class, इसके बाद में, btn, dash, hire, इसको custom हम target करने वाले हैं, इसके बाद में हम क्या करेंगे, एक और button ले ले लेंगे, इसी को आप copy paste कर सकते हैं, और इसका नाम हम रखेंगे, button, dash, tv, इसमें हमारा हम resume रखेंगे, और यहाँ पर इसका नाम रख सकते हैं, my resume, save कर लेते हैं इसक home buttons, margin left इसमें भी add कर देंगे, आपको लिखना है margin left of 150 pixels, save, चलते हैं वापस application में, तो दीखें, कुछ इस तरीके से आ रहा है, अब इसको button भी बना लेंगे हम, तो यहाँ पर आप background colors भी add कर सकते हैं, directly हम क्या करेंगे, पहले शुरू, my buttons को target करेंगे, और उसके अंदर हमार एक class है, btr, task, higher, first button है हमारा higher के लिए, इसलिए हम क्या करेंगे, इसको target कर लेंगे, और इसमें background color change कर देंगे, background color, और इसको blue color दे देता हूं, तो इसके लिए मैं hash color use कर रहा हूं, hash 3b, 8ff3, और जो इसका 4 color है, इसको हम कर देंगे, white, या फिर 4 color automatically white ही रहेंगा, फिर भी हम additional इसमे add कर देते हैं, और इसकी width पे add कर देंगे, इसको कर देता हूं, 160 pixel, save, एक बार देख लेते हैं, कैसा दिख रहा है, तो देखे, कुछ इस तरीके से यह आ रहा है, और hover effect पे भी आप कुछ न कुछ operation perform कर सकते हैं, जैसे कि same class को मैं copy paste कर लेता हूं, copy, और यहां पे, इ और साथी में, इसकी width जाना, उसको कर देंगे, 200 pixel, I think 200 enough है, और इसमें, थोड़ा सा smooth effect भी हम add कर सकते हैं, पहले देख लेते हैं, कैसा दिख रहा है, save, चलते हैं, वापस application में, यह रहा हमारा high army button, इस पर जैसे hover करेंगे, तो देखे, यह काफी fast width चेंज कर रहा है, तो इस देखने मिलेंगा, इसी तरीके से my resume का button है, इसको भी style कर लेंगे, तो नीचे हम क्या करेंगे, again buttons को target करेंगे, और इसके अंदर हमारे पास है btn-cv, इसका भी color हम change कर देंगे, पहले शुरू, background color, और इसमें हम हमारा theme का color use कर लेंगे, so hash f29f67, और full color इसमें भी कर देंग और width case में जरूरत नहीं है, save कर लेते हैं इसको और इकबाल देख लेंगे, चलते हैं वापस application में, तो दीखें, कुछ इस तरीके से show करेंगा, थोड़ा सा margin left दे देंगे हम, तो यहां पे आप लिखेंगे margin left of 10 pixel, save, अब ठीक टाक लग रहा है, या पिर और थोड़ा सा बटन CV, इसके over effect पे, यहां पे आप लिखेंगे, over और opacity चेंज करके देख लेंगे, opacity इसको कर देंगे, 80% ठीक रहेंगा, और transition इसमें भी add कर देता हूं, transition of 1 second, save, अब चेक करते हैं, तो दीखें, कुछ इस तरीके से यह smooth effect हमको देखने मिलेंगा, अब हम क्या करेंगे, ज जादा better है, तो एक PDF फाइल हम क्या करेंगे, हमारे root directory के अंदर create करेंगे, so src के अंदर क्या करेंगे, new folder बनाएंगे, assets के नाम से, और इसके अंदर मैं क्या करता हूं, एक और sub folder बनाता हूं, images के नाम से, अगर आपको images रखना है तो images इसमें रखिए, या पिर हम क्या करे एक और इसमें folder बनाएंगे, docs के नाम से, और इसमें आप तारे documents रख रखते हैं, अब इसके अंदर मैं एक new file बना देता हूं, और इसका नाम में रखता हूं, resume.txt, make sure आप क्या करें, इस file को अपने resume से replace करें, यानि जो भी आपकी PDF की file रहेंगी, ना resume की, उससे आपको इ PDF की file बना के रखे, resume की, अब इस file को हम क्या करेंगे, यहाँ पर, जैसे इस button पर click हो, तो यह download होना चाहिए, तो यह feature हम बनाने वाले है, उसके लिए हम normal anchor tag का भी use कर सकते हैं, जैसे हमने यह button लिया है, इस button को आप cut कर दें, इसके बदले लिखे a tag, यानि anchor tag, देखिए, opening closing tag के अंदर है, अब इसमें हम क्या करेंगे, href को add कर देंगे, hyperlink के लिए href का इस्तेमाल किया जाता है, अब यहाँ पर हमको क्या करना है, हमारे assets के अंदर देखिए, docs का folder है, और उसके अंदर पर हमारा resume का PDF file है, अभी मेरे पास text है, लेकिन मैं assume कर रहा हूँ कि आप PDF की file है, तो हम क्या करेंगे, इसको initial time पर import कर देंगे, ताकि हमारे application को पता चले, कि यहाँ पर PDF की file है, और इसका नाम में रखता हूँ, resume, और इसका path आपको देना है, so dot dot slash, फिर again dot dot slash, एक step पीछे जाना है, उसके बाद में assets, assets के अंदर हमारे पास है docs का folder, और इसके अंदर ह call additional property add करना है, यानि attribute add करना पड़ता है, download, और इसके अंदर आप बता सकते हैं, क्या चीज़ है, तो इसमें आप अपना नाम लिखिए, जैसे के, मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ, your name dot pdr, इतना लिखके save कर लीजिए, so यहाँ पर कुछ इस तरीके से आपको add करना है, तो download की functionality enable हो जाएंगी, अब इसको check कर लेंगे, चलते हैं वापस browser में, एक बार refresh कर लें application को, अब जैसे आप इस पर click करेंगे, तो यहाँ पर notice करिए, automatically download का option start हो जाएंगा, अब मैं click करता हूँ, तो लिखिए, your name के नाम से PDF download होगी, अब आप इसको open करके check कर सकते हैं, अभी ह एक बार्णीड प्लते हैं, बार्णीड वाम से खाम कर लेंगे, झाप इसको लेंगे, अब नाम सेपिए, अब रहें वाब कर रहें, अब एक रहें होगी, अब मैंगे।